नमश्कार आप देख रहे हैं, मोजो पतरकार मैं हूँ आपके साथ पवन कुमार जहा महाले आमवस्या पित्रपक्ष का आखरे दिन होता है हिंदू पंचान के नुसार आश्विन माह की आमवस्या को महाले आमवस्या कहते हैं इसे सर्व पित्र आमवस्या, पित्र विसरजनी आमवस्या एवं मोक्ष दाइनी आमवस्या के नाम से जाना जाता है इस बार महालया मवस्या की समाप्टी के बाद शारदिय नवरात्री आरंब नहीं हो रहा है महालया का बंगाली लोग बेसबरी से इंतिसार करते हैं दरसल महालया दुर्गा-पुजा की शुरुवात और पित्रपक्ष का समापन माना जाता है वहीं इस दिन मादुर्गा से धर्ती पर आने की प्रार्थना की जाती है वैसे तो महाले दुर्गा पुजा से साथ दिन पहले आता है लेकिन इस साल अधिक मास होने के कारण ये एक महीने बाद यानी 17 ओक्टूबर को आएका इस तरह का संयोग 19 साल पहले 2001 में बना था जब पित्रपक्ष की समाप्ती के बाद एक महीने बाद नवरात्री शुरू हुआ था अधिक मास 18 सितंबर से शुरू हो रहा है जो 16 ओक्टूबर को समाप्थोगा आए जानते हैं अखिर क्या है महाले की माननेता ऐसा कहा जाता है कि महालया आमवस्या के दिन ही मादुर्गा की प्राकट्य हुई थी और उन्होंने इस धर्ती को पापियों से मुक्त किया था साथ ही शास्त्रों में इस बात का जक्र भी है कि जिन पित्रों की मृत्यू तिथी का लोगों को पता नहीं होता है उन पित्रों का श्राद कर्म हिमालय आमवस्या के दिन किया जाता है इस दिन अपने पूर्वजों को याद कर उनके प्रती श्रधा भाव दिखाने का समय होता है पित्र पक्ष के दौरान पित्र लोग से पितर देव धर्ती अपने प्रियजनों के पास किसी न किसी रूप में आते हैं ऐसे में जो लोग इस धर्ती पर जीवीत हैं, अपने पूर्वजों को प्रसंद में करने उनका आशिरबाद प्राप्त करने के लिए पित्रपक्ष में उनका तरपन करते हैं। पित्र दोश या तमाम तरह के कश्ट दूर होते हैं और महाले आ मवस्या के दिन वे अपने लोक पुना वापस चले जाते हैं। को मनाया जाएगा। आज के लिए इतना ही देखते रहिए मोजो पत्रकार अगर आप हमें फेस्बुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और